नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। एक और वीडियो आपकी क्लास 11th की हिस्ट्री की किताब, इसको कंटिन्यू करते हैं। जहां पे लास्ट टाइम पे छोड़ा था, यहां तक हम कवर कर चुके थे। सूफीज के इंटॉक्सिकेशन की हमने बात की थी, अब इसके आगे बात करते हैं। तो भाई जब अरब्स ने आज के प्रेजेंट डे ईरान के इलाके पे होकर कॉन्कर किया, तो जो ईरान की भाषा थी उस समय की, जिसको बोला जाता था पहलवी, एंशिएंट ईरान में पहलवी भाषा बहुत बोली जाती थी। ईरान के बारे में बहुत कुछ आपको बता चुका हूँ, सफावियड डायनेस्टी, ससानियन एम्पायर, बहुत चीज हम लोग पहले ईरान के बारे में बातचीत कर चुके हैं। तो अरब्स जब ईरान के पर्टिकुलर इलाके में आए तो पहलवी भाषा का ज्यादा प्रयोग उस समय पे नहीं हो रहा था, ठीक है। अब आप देखोगे कि एक नई प्रकार की पहलवी भाषा जिसको न्यू Persian बोला गया, ये डेवलप होने लगी ईरान के इलाके में जब अरब्स का यहाँ पे कंट्रोल हो गया। देखिए अरेबिक लोग अगर किसी एक जगह पे आ गए हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पूरा का पूरा अरब कल्चर वहां पे इंपोज कर देंगे। जो वहां का लोकल कल्चर है उसका थोड़ा बहुत तो इंपैक्ट हमेशा रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पे एक नई प्रकार की भाषा निकली न्यू Persian, जिसमें पहलवी Persian के भी आप कह लो साक्ष्य थे और कुछ हद तक अरेबिक वोकैबुलरी भी, वोकैबुलरी भी बहुत ज्यादा थी। बहुत सारे अरेबिक शब्दों को यहां पे इंक्लूड कर लिया गया, करना ही था। अब आप देखिए, the formation of sultanate in Khorasan and Transoxiana took new Persian to great cultural heights. Khorasan में सल्तनत बनी, ट्रांसऑक्सियाना में एक रा-, राजशाही बनी, और यहाँ पे न्यू Persian ये जो भाषा डेवलप हुई थी जिसमें अरेबिक वोकैबुलरी भी थी, पहलवी वोकैबुलरी भी थी, ये यहाँ पे बहुत तेजी से ग्रो होने लगी। एक भाषा तब बहुत तेजी से ग्रो होती है जब उस पर्टिकुलर जगह पे राज करने वाले लोग उस भाषा को सपोर्ट दें। फिर यहां पे बात की जाए समानिड कोर्ट पोएट Rudaki की, 940 एडी में समानिड कोर्ट पोएट Rudaki एक्टिव थे। He was considered the father of new Persian poetry. तो इन्होंने न्यू Persian पोएट्री में बहुत कुछ लिखा, नए नए फॉर्म्स के यहाँ पे पोएटिक फॉर्म्स बनाए गए, जैसे शॉर्ट लिरिकल पोएम, गजलें बहुत सारी लिखी, कतरे लिखी, रुबात, रुबैयत। Rubai क्या था? Rubai था एक 4 line stanza in which the first 2 line set the stage and third is finally poised and the fourth delivers the point. तो आप कह सकते हो कि ये कल्चरल फॉर्म्स थे, भाषा का इस्तेमाल करके पोएम्स लिखना, कहानियां लिखना, रुबायत लिखना, ये उस समय पे बहुत तेजी से उठा कहां पे? न्यू Persian पोएट्री में। और इस न्यू Persian पोएट्री के एक बहुत इंपॉर्टेंट लेखक थे जिसका नाम था Rudaki, जो कि समानिद कोर्ट में उस समय पे एक्टिव थे। अगर आप ईरान साइड घूमने जाओगे तो समानिद, ठीक है, ससानियन, आपका ये सफाविद अंपायर, इन सब चीजों की हिस्ट्री वहां पे काफी डोमिनेंट। देखिए हर इलाके की अपनी अपनी हिस्ट्री होती है। हम कहीं पे भी घूमने जाएंगे तो हमको वहां के हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स दिखाए जाएंगे, हमें नहीं समझ में आएंगे। कोई बाहर का फॉरेनर इंडिया के अंदर आएगा उसको इंडिया के नहीं समझ में आएंगे, क्योंकि सब जगह की हिस्ट्री अपने अपने हिसाब से आगे बढ़ी है। चूंकि हम वर्ल्ड हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं तो हर जगह की हिस्ट्री के बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पे डिटेल में इतनी बात हो रही है, ठीक है। फिर जो सब्जेक्ट मैटर होता था Rubai का, it was unrestricted. Unrestricted मतलब इसमें अलग नाना प्रकार के सब्जेक्टों को इंक्लूड किया जा सकता था। तो देखिए क्या लिखा है, it can be used to express the beauty of a beloved, praise a patron और express the thoughts of the philosopher. तो Rubai में कुछ भी हो सकता था, फिलोसफर के थॉट्स को एक्सप्रेस किया जा सकता था, अपने राजा की तारीफ करी जा सकती थी, ठीक है, अपने किसी प्यार करने वाले या फिर किसी नेचुरल ब्यूटी की चीज की तारीफ करी जा सकती थी, कुछ भी हो सकता था Rubai में। तो कुल मिला के आप कह सकते हो Rubai एक ऐसा फॉर्म था जिसमें जो एक्सपीरियंसेस थे, जैसे फॉर एग्जाम्पल कसीदा, कसीदे पढ़ रहे हैं अपने आ, क्या नाम से एम्परर की तारीफ में, तो कसीदा तो मतलब यही होगा कि आप किसी की तारीफ कर रहे हो, या तो अपने लवर की तारीफ कर रहे हो या अपने एम्परर की तारीफ कर रहे हो। बेसिकली एम्परर जो कि आपका पैटर्न हुआ करता था, राजा हुआ करता था, उसको मक्खन मारने के लिए कसीदे पड़े जाते थे। लेकिन रुबायत, Rubai एक ऐसी चीज थी जिसमें सब कुछ हो रहा था, ठीक है, लव वाले एलिमेंट भी आ रहे थे, फिलोसफर फिलोसफी भी झाड़ रहा था, आप अपने पैटर्न की भी तारीफ कर रहे हो, जानवर की भी अच्छाई हो रही, हर चीज हो रहा है Rubai में। Rubai नाम का ये जो आप कह लो पोएटिकल फॉर्म था, ये अपने जेनिथ पे सबसे टॉप पे पहुंचा उमर खयाम के अंदर। 1048 से लेकर 1131 एडी के टाइम पे उमर खयाम एक्टिव थे, एस्ट्रोनॉमर थे, मैथमेटिशियन थे, बुखारा में भी रहे, समरकंद में भी रहे, इस्फहान में रहे। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट सिटीज हैं। इस्फहान तो एक बहुत इंपॉर्टेंट शहर है आज के डेट में ईरान का। आप कभी जाओगे तो जो ट्रेवलर्स होते हैं उनकी टॉप की लिस्ट में होता है इस्फहान। तो इन जगहों पे उमर खयाम रहा करता था और Rubai के लिए वो जाना जाता था। फिर आप देखोगे कि 11th सेंचुरी की शुरुआत में गजनी नाम की जो जगह थी ना, वो Persian लिटरेरी लाइफ का सेंटर बन गई। ओके, एक भाषा कभी-कभी कुछ जगहों से बहुत ज्यादा एसोसिएटेड होती, क्योंकि जगह पे राजा के हिसाब से उस भाषा को इंपॉर्टेंस दी जाती। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना, आपको अपडेट्स मिल जाएंगी, टेलीग्राम पे आपको PDF मिल जाएंगी। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सके तो डेफिनेटली करें, ठीक है ना। आपको चैनल पे सब्सक्राइब बटन के बगल में ज्वाइन बटन मिल जाएगा, तो इससे काफी मदद मिल जाती है। सारी की सारी वीडियोस चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ी हुई है और हमेशा ही फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी, इनका कोई पेड हिसाब नहीं है। तो अगर आप हेल्प करना चाहो तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करिए, लाइक बटन दबाइए, कॉमेंट करके आप वीडियो के एंगेजमेंट को बढ़ा सकते हैं। जितना ज्यादा आप वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ाएंगे उतना ही यूट्यूब इस प्रकार के वीडियोस को और लोगों को रिकमेंड करेगा। चलिए वापस आते हैं। तो गजनी नाम का शहर Persian लिटरेरी लाइफ का सेंटर बना और गजनी में जो इंपीरियल कोर्ट था ना, वहां बहुत सारे पोएट्स आते थे, क्योंकि पोएट्स को पता है कि यहाँ का राजा Persian में लिखी हुई आर्ट एंड कल्चरल फॉर्म्स को काफी इंपॉर्टेंस दे रहा है, तो कल की डेट में हमारी लिखी हुई चीज अगर राजा को पसंद आ गई तो हमारे मजे लग जाएंगे। तो बहुत सारे बड़े बड़े पोएट्स अपनी किस्मत आजमाने इंपीरियल कोर्ट में आते थे। रूलर्स जो राजा थे उनको भी ये पता था कि हम आर्ट और लर्निंग को पर्सनलाइज करेंगे तो हमारी प्रेस्टीज बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि कोई बड़ा तगड़ा अगर लेखक उनके हाथ पड़ गया तो उस लेखक से एक राजा के महल की शान होती थी। फिर वो लेखक राजा की तारीफ में कसीदे लिखा करता था, पोएम्स लिखा करता था, जिससे राजा की जो ख्याति थी वो दूर दूर तक फैलती थी। इसलिए आप देखोगे कि अलग अलग जगहों के राजाओं ने ये जो ऑथर्स वगैरह थे इनको काफी सपोर्ट दिया। महमूद ऑफ गजनी की बात की जाए तो इसने अपने चारों तरफ अपने आप को पोएट्स से घेरा। ये पोएट्स एंथोलॉजीज लिखते थे जिसको दीवान बोला जाता था, एपिक पोएट्री लिखते थे जिसको मथनवी बोला जाता था। एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पोएट था फिरदौसी नाम का, लगभग 1020 एडी के समय पे एक्टिव था। इसको 30 साल लगे Shahnama बुक को लिखने में, जिसको बोला गया है बुक ऑफ किंग्स। इस पर्टिकुलर किताब में 50,000 कपलेट्स लिखे गए हैं और this is a masterpiece of Islamic literature. ठीक है ना भाई। तो आप कह सकते हो कि महमूद ऑफ गजनी ने चारों तरफ पोएट्स इकट्ठा किए। फिरदौसी नाम का एक पोएट था, 1020 ईडी के समय पे एक्टिव था। इसने Shahnama नाम की किताब लिखी थी जिसमें इस्लामिक लिटरेचर के 50,000 कपलेट्स लिखे हुए। ये जो Shahnama है, it is a collection of traditions and legends, ठीक है ना। The most popular being that of Rustam, which poetically depicts Iran from creation up till Arab conquest. तो Shahnama किताब में इतने सारे कपलेट्स लिखे हैं जो कि ईरान की पूरी की पूरी हिस्ट्री बता देते हैं, कब ईरान बना, शुरुआत में डायनेस्टी में कौन कौन से रूलर्स थे, अरब रूल आया तब कौन रूलर था उनके, आप कह लीजिए कि तारीफ में जो जो भी लाइनें लिखी गई थी, ये सब कहीं ना कहीं Shahnama में कंपाइल्ड है। ठीक है। It was keeping in with the Ghaznavid tradition that the Persian later became the language of administration and culture in India. तो महमूद ऑफ गजनी में जो गजनविद ट्रेडिशन था तो वहां पे Persian भाषा को इंपॉर्टेंस मिली और धीरे धीरे आप देखोगे कि Persian इंडिया पहुंची और इंडिया में भी बहुत लंबे समय तक एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने में और कल्चर के फॉर्म में Persian भाषा का काफी इंपॉर्टेंस रहा है। ओके, यहाँ पे दिमना नाम की आपको एक पेंटिंग दिख रही है। यहाँ पे जो दिमना है, ठीक है, ये दिमना है, ठीक है ना, ये जो कुत्ते भेड़ जैसा लग रहा है और ये यहाँ पे लॉयन के साथ बातचीत कर रहा है। थर्टीन सेंचुरी के अरेबिक मैन्युस्क्रिप्ट में एक ऐसी ही इमेज बनी हुई है। फिर एक कैटलॉग है यहाँ पे किताब अल फिहरिस्त नाम का, ठीक है ना, ये एक बगदाद के बुक सेलर का कैटलॉग है। इस बुक सेलर का नाम था इब्न नदीम। 895 एडी के समय पे ये आप कह सकते हो लगभग एक्टिव था। It describes a large number of works written in prose for the moral education and amusement of readers. तो इस पर्टिकुलर किताब में, किताब अल फेरिस्त में बहुत सारे प्रोज के फॉर्म में आप कह लो लाइनें लिखी हुई हैं जिससे लोगों का एंटरटेनमेंट होता है, उनको मॉरल एजुकेशन मिलती है। और इनमें से एक एनिमल फेबल्स का कलेक्शन है, काफी पुराना है, जिसका नाम है कलीला व दिमना, ठीक है ना। तो कलीला व दिमना नाम का एक एनिमल फेबर उस समय पे काफी पुराना था। अब आप कह सकते हो the names of the two jackals who were the leading characters, which is the Arabic translation of a Pahlavi version of Panchatantra. Panchatantra की जो कहानियां थी जो कि इंडिया में लिखी गई थी, उनका जो पहलवी वर्जन था, इस पहलवी वर्जन को जब अरेबिक में ट्रांसलेट किया गया तब बना कलीला व दिमना। समझ गए? तो इंडिया की पंचतंत्र की कहानी जब पहलवी वर्जन में कन्वर्ट की गई और फिर पहलवी वर्जन को अरेबिक वर्जन में कन्वर्ट किया गया, तब बना वो कलीला व दिमना।
देखिए याद रहे तो ठीक है, नहीं तो इस प्रकार की इंफॉर्मेशन तो इतनी है हिस्ट्री में कि भाई कोई अथा मतलब कोई एंड नहीं है इनका। हाँ, ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन इसलिए हो जाती है क्योंकि सीधे सीधे NCERT में लिखी है तो एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर आप देखो जो सबसे वाइड स्प्रेड और लास्टिंग लिटरेरी वर्क था वो थी stories of hero adventurers such as Alexander. Alexander को अल इस्कंदार भी कहा जाता है। अब अलेक्जेंडर की तो बात ही अलग थी यार, अलेक्जेंडर का तो सपना था पूरी दुनिया पे राज करने का, अलेक्जेंडर का तो अपना ही अलग इंपॉर्टेंस है हिस्ट्री में, तो उसकी कहानियां तो सुनी ही जाती थी उस समय पे। आज की डेट में उसकी कहानियां सुनी जाती हैं, जब इंटरटेनमेंट की इतने साधन उपलब्ध है तो उस समय पे तो बात ही छोड़ दो आप। फिर Sindbad the sailor, Sindbad the sailor की कहानियां आप देखो कॉमिक्स में और हमारे टीवी वगैरह में दिखाई जाती हैं, ठीक है। फिर अनहैप्पी लवर जैसे कि कायस, जिसको आप मजनू या मैडमैन बोलते हो, इसकी कहानियां भी बहुत फेमस थी उस समय पे। और ये कुछ ऐसी कहानियां हैं जो over the course of time develop हुई हैं, ठीक है ना। सेंचुरीज लग गए इन कहानियों में, बहुत चेंजेस हुए हैं from one person to another person, from another person to another person. Oral और रिटन ट्रेडिशंस में इन कहानियों को फैलाया गया, चाहे वो अलेक्जेंडर की हो, चाहे वो सिंदबाद द सेलर की हो, चाहे वो मजनू कायस की कहानियां हो, ये फैलती गई हैं, ठीक है ना। फ्रॉम पीढ़ी टू पीढ़ी, रीजन टू रीजन, इन कहानियों में रीजन वाइज थोड़ा बहुत डिफरेंस भी देखने को मिल सकता है, जो कि एक इंसान दूसरे को बताएगा, वो कहानी किसी दूसरे रीजन में पहुंचेगी, तो थोड़े बहुत तो लोकल चेंजेस आ ही जाएंगे। फिर the thousand and one nights, ये एक और कलेक्शन है स्टोरीज का, जिसका एक सिंगल नैरेटर है शाहरजाद, ठीक है। तो ये जो नैरेटर है शाहरजाद, ये अपने हस्बैंड को नाइट आफ्टर नाइट स्टोरी सुनाती रहती थी, तो इसका जो कलेक्शन है इसको बोला गया the thousand and one nights. ये जो कलेक्शन था ये शुरुआत में इंडो Persian में था, बाद में इसको अरेबिक पे ट्रांसलेट किया गया बगदाद में 8वीं शताब्दी में। और इस पर्टिकुलर कलेक्शन में, मतलब कलेक्शन में थाउजेंड एंड वन नाइट्स में और भी स्टोरीज जोड़ी गई, ठीक है ना। कायरो, जब ममलूक डायनेस्टी का राज था कायरो इजिप्ट में, तो इस थाउजेंड एंड वन नाइट्स में और भी स्टोरीज जोड़ी गई। देखिए चीजें आगे बढ़ती जानी थी और उसमें जनरस एडिशंस यहां पे किए जा रहे थे। तो ये जो स्टोरीज थी जैसे थाउजेंड एंड वन नाइट्स, ये ह्यूमन बींग्स के कैरेक्टर के बारे में बात करती थी। ह्यूमन बींग जनरस होते हैं, स्टूपिड होते हैं, ह्यूमन बींग गुलिबल होते हैं, उनको आसानी से बेवकूफ बनाया जा सकता है, क्राफ्टी होते हैं, ठीक है ना। और इन स्टोरीज के बेसिस पे थोड़ा बहुत लोगों को एजुकेट भी किया जाता था और उनका एंटरटेनमेंट भी किया जाता था। देखिए कोई भी इंसान कुछ लिख रहा है तो क्यों लिख रहा है? ताकि दूसरा उसको पढ़े। आज की डेट में भी नॉवेल्स लिखी जाती हैं, पोएम्स लिखी जाती हैं, गद्य साहित्य, पद्य साहित्य, ये सब लिखा जाता है। किसी भी भाषा में लिखो, क्यों लिखते हैं? ताकि लोग उसको पढ़े। लोग पढ़ेंगे तो उससे क्या फायदा होगा? या तो लोगों का एंटरटेनमेंट होगा, या लोगों को ज्ञान मिलेगा, या सब कुछ होगा। तो उस समय पे भी चीजें इसीलिए लिखी जाती थी, एज सिंपल एज that. कहानियां उस समय पे बहुत चलती थी, अब कोई एंटरटेनमेंट का तो तरीका था नहीं उस समय पे, तो कहानियों के माध्यम से लोग अपना एंटरटेनमेंट करते थे। कहीं एक जमावड़ा लग गया, जमघट लग गया, बहुत सारे लोग बैठे हैं, कोई कहाना सुनाना शुरू कर दिया, दूसरे ने सुननी शुरू कर दी, ठीक है। उस समय पे ज्यादा लोग पढ़े लिखे नहीं होते, तो मान लो कहानी का कोई कलेक्शन है किताब का, अब किताब किसी को पढ़नी नहीं आती, तो 25-30 लोगों का ग्रुप बैठा हुआ है, कोई पढ़ने लिखने वाला आ गया तो उससे बोला यार कहानी पढ़ के सुना दो, तो वो कहानी पढ़ के सुनाने लगा, तो लोगों का एंटरटेनमेंट होने लगा, ठीक है।
फिर आप देखोगे किताब अल बुखाला नाम की एक किताब थी जिसको बुक ऑफ माइजर्स बोलते हैं। तो जाहिज ऑफ बासरा 868 के लगभग पे जाहिज ऑफ बासरा ने कनेक्ट किया amusing anecdotes about misers and also analysed greed. तो मतलब किताब अल बुखाला बुक ऑफ माइजर्स को जाहिज ऑफ बसरा ने लिखा और यहाँ पे उस समय की ग्रीड वाले लोग या लोग जिनको जिस प्रकार की परेशानियां थी उनसे रिलेटेड कहानियों को इस किताब में लिखा। फिर आप देखोगे From the 9th century onwards, the scope of adab was expanded to include biography, manuals of ethics, akhlaq, mirrors for princes, books on statecraft and above all history, तारीख एंड ज्योग्राफी। ये क्या चीज है देखिए समझिए, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अदब का क्या मतलब है। अगर कोई अदब वाला है मतलब उसकी भाषा बहुत अच्छी है, वो सोचने में बहुत तेज है, और उस समय पे जिसकी भाषा अच्छी है, कल्चरल रिफाइनमेंट है, लैंग्वेज रिफाइनमेंट है, वो बहुत अच्छा लिखेगा। तो जिसके पास अदब है वो पहले अच्छा लिखता था, अब इस लिखने वाले में जो अच्छी बायोग्राफी लिख ले, जो एथिक्स से रिलेटेड मैनुअल्स लिख ले जिसको अखलाक बोला गया है, ठीक है, जो हिस्ट्री से रिलेटेड चीजें लिख ले जिसको तारीख बोला गया, जो ज्योग्राफी से रिलेटेड चीजें लिख ले, मतलब अदब वो वाला इंसान हो गया जिसके पास अलग-अलग फील्ड्स की नॉलेज है और वो अलग-अलग फील्ड्स के बारे में, डाइवर्स फील्ड्स के बारे में लिख सकता है। मतलब अदब का कंसेप्ट यहाँ पे एक्सपेंड हो रहा है। अगर कोई ज्योग्राफी के पास लिखा जा रहा है तो बोलेगा भाई इसके पास अदब है, हिस्ट्री के बारे में लिख रहा है तो अदब है, एथिक्स लिख रहा है, बायोग्राफी लिख रहा है, ठीक है। तो जो पढ़ा लिखा इंसान था जिसके अंदर रिफाइनमेंट था, भाषा का बहुत अच्छा ज्ञान था, उसको अदब बोला गया और अदब के पैरामीटर्स यहाँ पे एक्सपेंड किए गए, ठीक है। तो अलग-अलग टॉपिक्स के बारे में लिख पा रहा है तो मतलब इसके पास अदब है, मतलब पढ़ा लिखा है। आप कह लो कि उस समय पे भी जिसके पास नॉलेज है, जो अच्छा बोलता है, जो अच्छा लिखता है, उसको इंपॉर्टेंट माना जाता था और इंपॉर्टेंस के लिए शब्द इस्तेमाल किया जाता था अदब। फिर आगे, the tradition of history writing was well established in literate Muslim society. तो भाई लिटरेट पढ़ी लिखी मुस्लिम सोसाइटी में हिस्ट्री राइटिंग काफी इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि लोग हिस्ट्री पढ़ना पसंद करते थे, ठीक है। उस समय पे आप कह सकते हो कि लोगों का टाइम हुआ करता था, पढ़ाई लिखाई में हिस्ट्री पढ़ी जाएगी। तो ये जो हिस्ट्री बुक्स थी स्कॉलर्स पढ़ते थे, स्टूडेंट्स पढ़ते थे, ब्रॉडर लिटरेट पब्लिक पढ़ती थी। For rulers and officials history provided a good record of glories and achievements of dynasty as well examples of the techniques of administration. हर कोई हिस्ट्री को अपने अपने इस्तेमाल के लिए पढ़ रहा है। तो जो लोग हैं वो अपनी नॉलेज के लिए पढ़ रहे हैं, जो रूलर्स एंड ऑफिशियल्स हैं वो इसलिए पढ़ रहे हैं कि पहले के समय के राजाओं ने क्या किया, किसी एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम को किस प्रकार से सॉल्व किया। तो आज के राजाओं के सामने अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम आ गई तो वो अपने वजीर से बोलते थे, एजुकेशनिस्ट से बोलते थे कि पहले की हिस्ट्री पढ़ो और देखो कि क्या इस प्रॉब्लम को पहले कैसे सॉर्ट आउट किया गया है। फिर यहाँ पे दो मेजर हिस्टोरिकल वर्क्स थे, अनसब अल अशरफ जिसको बोला गया genealogies of the nobles of Baladhuri 892 के लगभग, एडी के लगभग का ये राइटिंग है, और एक तारीख अल रसूल वल मुलुक जिसको बोला गया history of prophets and king, ये तबारी का था। तो ये दो इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल वर्क्स थे। बालाधुरी ने लिखा था पहला अनसब अल अशरफ जिसको बोला गया जीनियोलॉजीज ऑफ नोबल्स, और एक लिखा था तबारी ने जिसको बोला गया तारीख अल रुसुल वल मुलुक history of prophets and kings. अब देखिए ये स्पेसिफिक किताबें किसने लिखी? ओके, ये सवाल पूछने को तो देखो आपसे पूछा जा सकता है यूपीएससी में। जो क्लास 11th के पर्सपेक्टिव से हिस्ट्री की वीडियोस देख रहा है मेरी, तो 11th क्लास में तो पूछी ही जाएंगी ये चीजें। और अगर यूपीएससी या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो डेफिनेटली NCERT में लिखा है, तो किसी भी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। दैट इज वाई मैं एक एक लाइन डिस्कस कर रहा हूं। तो ये जो दो इंपॉर्टेंट मेजर हिस्टोरिकल वर्ड्स हैं, इसमें पूरी की पूरी जो ह्यूमन हिस्ट्री है ना, इसको इस्लामिक पीरियड को फोकल पॉइंट मान के माना गया। मतलब समझ लीजिए, अब ऑब्वियस सी बात है सेंट्रल इस्लामिक लैंड्स में ये दो हिस्टोरिकल वर्ड्स लिखे गए थे, तो ऑब्वियस सी बात है ह्यूमन हिस्ट्री को ये इस्लामिक जो भी उस समय का राज था उसको सेंटर मान के पूरी की पूरी ह्यूमन हिस्ट्री को यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं। वो कोई बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि देखिए अब इस्लामिक लैंड्स में ओवरऑल हिस्ट्री लिखी जा रही है तो सेंटर में जो सबसे इंपॉर्टेंट कल्चर है उसको इंपॉर्टेंस दी जाएगी, तो वो यहाँ पे दी गई है। फिर आप देखिए, the tradition of local history writing developed with the breakup of the caliphate. Books were written in Persian about dynasties, sites और cities और regions to explore the unity and variety of the world of Islam. क्या लिखा हुआ है कि भाई देखिए, कैलिफेट का जब ब्रेकअप हुआ तो छोटे छोटे आप देखो अलग अलग जगहों में इस्लामिक जो रूलर्स थे वो आ गए और उन्होंने अपने अपने इलाके की लोकल हिस्ट्री को लिखना शुरू किया। ठीक है, तो Persian में किताबें लिखी गई छोटी छोटी डायनेस्टीज के बारे में, सिटीज के बारे में, रीजन्स के बारे में। ये बहुत अच्छी बात थी, पता है क्यों? क्योंकि आज की डेट में इन जगहों के बारे में, इनकी हिस्ट्री के बारे में बहुत ज्यादा जानकारी अवेलेबल है और वो इन किताबों के दम पे अवेलेबल है। अगर सेंट्रलाइज्ड रूल रहता और केवल सेंट्रलाइज्ड किताब रहती तो रीजन वाइज हिस्ट्री हम नहीं जान पाते, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे रीजन वाइज हिस्ट्री जानी है तो जितने भी इलाके में इस्लामिक राज हुआ करता था उस इलाके की यूनिटी के साथ साथ उस इलाके की वैरायटी के बारे में भी हमको पता है, क्योंकि हर इलाके के रिस्पेक्ट में ओवरऑल हिस्ट्री कवर की गई है, क्योंकि लोकल डायनेस्टीज ने अपने अपने इलाके में क्या होता है इसके बारे में चीजें लिख रखी हैं। ठीक है भाई, तो ये हमने देखा। आगे बात करते हैं geography and travel, Rihla. Travel को यहां पे Rihla बोला गया। Constituted a special branch of अदब। अदब के अंदर ज्योग्राफी को भी इंपॉर्टेंस दी गई, ट्रेवल को भी इंपॉर्टेंस दी गई। और ओवरऑल देखो तो ग्रीक सोर्सेस से भी इंफॉर्मेशन उठाई गई, ईरानियन सोर्सेस से भी इंफॉर्मेशन उठाई गई, इंडियन बुक्स से भी इंफॉर्मेशन उठाई गई, मर्चेंट्स के ऑब्जर्वेशंस, ट्रेवलर्स के ऑब्जर्वेशंस, इन सारी इंफॉर्मेशन को उठा के एक नॉलेजफुल आप कह लो सेंट्रलाइज्ड बेस बनाया गया। इस्लामिक कल्चर की एक बहुत अच्छी बात थी, वो खुद जो डेवलप करते थे वो तो था ही था, उसके साथ साथ बाकी सोर्सेस से जो उनको अवेलेबल हो रहा था उसकी भी उन्होंने बेस्ट चीजें उठाई है, चाहे वो किसी मर्चेंट या ट्रेवलर की कही हुई बात हो, चाहे इंडियन सोर्स से कोई नॉलेज हो, चाहे ईरानियन सोर्स से हो, चाहे ग्रीक सोर्स से हो। अब आप बोलोगे सर ईरानियन सोर्स आप अलग क्यों बोल रहे हो, यहां पे भी तो अरेबिक राज था, अरेबिक राज था बट ईरानियन कल्चर बिल्कुल अलग था, ठीक है ना।
ईरानियन, ईरान के इलाके में जब मुस्लिम ट्राइब्स पहुंची तो पहले वहां पे मुस्लिम्स नहीं रहते थे, धीरे धीरे वो कन्वर्ट हो गए मुस्लिम धर्म में, लेकिन उनका पहले के कल्चर की जो इंपॉर्टेंट चीजें थी वो अरेबिक कल्चर में एसिमिलेट हुई हैं और इससे अरेबिक कल्चर बहुत एनरिच हुआ है। फिर आगे देखिए, in mathematical geography the inhabited world was divided into seven climes, singular iqlim parallel with the equator corresponding to three continents. अब यहाँ पे ओवरऑल कुछ साइंटिफिक चीजें बता रखी हैं कि मैथमेटिकल ज्योग्राफी में जो वर्ड था उसको सात क्लाइम्स में, बेसिकली सात रीजन्स में डिवाइड किया गया था। इक्वेटर के पैरेलल आप कह लो सात लाइनें खींच के पूरी की पूरी पृथ्वी को बांट दिया गया था, ओके, कॉन्टिनेंट्स के हिसाब से। तो अब ज्योग्राफिकल जो भी उस समय पे लोगों की जानकारी थी उस हिसाब से उन्होंने अपने ज्योग्राफिकल नक्शे वगैरह बना दिए थे। हर सिटी की एग्जैक्ट पोजीशन डिफाइन की गई थी एस्ट्रोनॉमिकली। फिर मुकादसी नाम का यहाँ पे एक साइंटिस्ट टाइप कह लीजिए हजार एडी के लगभग पे एक्टिव था, उसकी डिस्क्रिप्टिव ज्योग्राफी की एक किताब है एहसान अल तकासिम द बेस्ट डिवीजन्स। तो इसने कंट्रीज की कंपैरेटिव स्टडी की है, वहां पे रहने वाले लोगों की कंपैरेटिव स्टडी की है, ठीक है। ये एक ट्रेजर ऑफ ट्रोव है एग्जॉटिक क्यूरोसिटीज का, अलग अलग जगहों पर रहने वाले जो लोग हैं उनकी जो क्यूरोसिटी है उसके बारे में यहाँ पे लिख रखा है। फिर ज्योग्राफी और जनरल हिस्ट्री को यहाँ पे कंबाइन किया गया मुरुज अल दाहब में, गोल्डन मीडोज ऑफ मसूदी में, जो कि लिखी गई थी लगभग 943 एडी में। तो ये जो गोल्डन मीडोज मुरुज अल दहाब लिखा गया था मसूदी के द्वारा, इसमें ज्योग्राफी भी है, जनरल हिस्ट्री भी है, ठीक है। तो दुनिया भर के कल्चर्स के बारे में यहाँ पे बताया गया। फिर अल बरूनी की राइटिंग है तहकीक मा लिल हिंद, जिसको आप हिस्ट्री ऑफ इंडिया बोलते हो, ये तो आप खैर पढ़ते ही रहते हो। तो अल बरूनी की राइटिंग एक अटेम्प्ट था जिसके थ्रू 11th सेंचुरी मुस्लिम राइटर ने इस्लाम की दुनिया के बाहर निकल के दूसरे जगह के कल्चरल ट्रेडिशंस को कवर किया। यहाँ पे इंडिया के कल्चरल ट्रेडिशंस कवर हुए थे। उस समय पे इंडिया में मुस्लिम धर्म नहीं फैला था इतना, तो आप कह सकते हो कि इंडिया उस समय पे इस्लामिक लैंड में की डेफिनेशन में कवर नहीं होता था। बाद में दिल्ली सल्तनत आ गई, ओवरऑल मुगल आ गए, तब कहा जा सकता था कि भाई कुछ लोगों ने फिर इंडिया को इस्लामिक लैंड बोला, पर टेक्निकली तब भी इंडिया इस्लामिक लैंड नहीं था क्योंकि नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा थी। इस लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे अगले में। ओवरऑल बस एक वीडियो और लगेगी और ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। यहाँ पे एक डायग्राम सा आपको दिख रहा है, देखिए एक पेड़ सा बना हुआ है, नीचे आपको भेड़िया दिख रहे हैं, एक भेड़िया को शेर खा रहा है। तो ये क्या है? ये एक पेंटिंग है, मोज़ेक फ्लोर। नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ ये मोज़ेक फ्लोर क्या होता है, जस्ट देखें कि आप भी कितना अवेयर हो। What is this mosaic floor? तो ये मोज़ेक फ्लोर है खिरबात अल मफियार, पेलेस्टीन 8वीं शताब्दी में जो पैलेस था, महल था, उसके बाउथ बाथ हाउस की ये फोटो है। ओके, तो पीस और वॉर दोनों ही इस फोटो में नजर आ रहा है। और कैलिफ साहब यहाँ पे ओवरऑल इस पेड़ पे बैठे हुए दिखाए जा रहे हैं, वैसे सीधे सीधे नहीं दिख रहे बट बैठे हुए दिखाए जा रहे हैं। और नीचे यहाँ पे पीस भी नजर आ रहा है और इधर वॉर भी नजर आ रहा है। तो छोटा सा जो ये चैप्टर बचा हुआ है इसको अगली वीडियो में खत्म कर देंगे। अभी के लिए वीडियो मैं यहाँ खत्म कर रहा हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिए अपना, और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के जाएं।